हमारी जो राष्टिय शिक्षा निती आई है, इसकी इतनी तारीफ हो रही है, इतनी तारीफ हो रही है, क्यों हो रही है, उसमें कुछ कमिया नहीं होगी ऐसा, तो मैं दबा नहीं कर सकता हूँ, कोई नहीं दबा कर सकता है, लेकिन जो लोगों के मन में पड़ा था, उसमें ल रहे हैं चलिए उस रास्ते पर हम चलते हैं हमें पुरानी आदते इतनी घर कर गई है कि राष्ट्रिय शिक्षा नीती को एक बार पढ़ने सुनने से बात बनने वाली नहीं है मातमा गांधी को कभी एक बार किसी ने पूछा था कि आपको को कुछ मन में संसय हो समय से आए हो तो क्या करते हैं तो है मतले हैं मुझे भागवत गिता से बहुत कुछ मिल जाता है इसका मतलब वो बार बार उसको पढ़ते हैं, बार बार उसके अर्थ बदलते हैं, बार बार नए अर्थ दिखते हैं, बार बार नए प्रकाश्मान पुंच सामने खड़ा हो जाता है, यह राश्रिय शिक्षा निती भी, जब तक शिक्षा जगत के लोग, उससे हर समस्या का स एक बार आया है चलो सर्कूलर आता है वैसे देख लिया तो नहीं होगा उसको हमने हमारी रगों में उतारना पड़ेगा हमारी जहन में उतारना पड़ेगा अगर यह प्रयास होता है तो मुझे पक्का विश्वास है कि राष्ट्रिय सिक्षानीती बनाने में हमारे देश के इसका बहुत बड़ा रोल रहा है लाखों की तादाद में टीचर से कॉंट्रिबूट किया है इसको बनाने में पहली बार देश में इतना बड़ा मंधन हुआ है जिन टीचर से इसे बनाया है उन टीचर का काम है कि उसको सरकारी भाषा वगेरे बच्चों के लिए काम नहीं आती है आपको माध्यम होना होगा कि सरकारी जो डॉक्यमेट है वो उनकी जीवन का अधार कैसे बने मुझे उसको ट्रांसलेट करना है मुझे उसको फुल स्टॉप कौमा के साथ पकड़ते हुए भी उसको सहर सरा डूप में उसको समझाना है और मैं मानता हूं कि जैसे कु कुछ ऐसे राइटी होता है कुछ वक्तुतुस परधाय होती है बच्चों को राष्टिय शिक्षान दिजी पर चर्चाहे करनी चाहिए